हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ इंस्टेंट नाश्ते की रेसिपी। इसे आप इवनिंग snacks में भी बना सकते हो या फिर मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट में। दोनों टाइम में ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले क्या करेंगे, एक मसाला रेडी करेंगे आलू का। उसके लिए कढ़ाई में दो चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो आधा चम्मच जीरा डालेंगे और साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक। अदरक का टेस्ट इसमें बहुत ही अच्छा लगता है और इसके साथ जाता भी है, तो इसलिए अदरक आप ज़रूर से डालें। तो अदरक और जीरा अच्छी तरह से क्रैकल हो गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, आधा कटा हुआ प्याज डालेंगे, साथ में ही थोड़ा सा गाजर और शिमला मिर्च छोटे छोटे में ही कट करना है, बहुत बड़े में नहीं कट करना है। डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो ये गाजर और शिमला मिर्च प्याज अच्छी तरह से हल्का सा भुन गया है। तो अब इसमें दो उबला हुआ आलू डाल देंगे। तो अब इसमें डाल देते हैं नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, साथ में ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डालेंगे, साथ में ही आधा चम्मच धनिया पाउडर और एक चौथाई चम्मच डाल देंगे चाट मसाला पाउडर। चाट मसाला पाउडर से एकदम खट्टा खट्टा टेस्ट आता है, अच्छा लगता है। अब इन सभी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। चाट मसाला की जगह आप दो बूंद नींबू का जूस भी डाल सकते हो, उससे भी अच्छा टेस्ट आता है। अब डाल के अच्छे से सभी चीज़ों को मिक्स करना है, भूनना भी है। अब एकदम सिंपल और चटपटा मसाला बन के रेडी हो गया है। तो लास्ट में थोड़ा सा डाल देते हैं धनिया पत्ती। धनिया पत्ती के बगैर तो मसाला में अधूरा है टेस्ट। बस डाल के मिक्स करेंगे और मसाला को एक प्लेट में निकाल के गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब क्या करेंगे, फिर से एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में एक चम्मच तेल डालेंगे और तेल को गर्म होने के लिए थोड़ा देर के लिए छोड़ देना है। तो ये तेल गर्म हो गया है। तो अब इसमें डाल देते हैं आधा चम्मच कच्चा जीरा, साथ में ही डाल देंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ अदरक। अदरक को आप घीस के भी डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को भूनना है। तो ये भुन गया है। तो अब इसमें क्या करेंगे, एक कप पानी डाल देंगे। नॉर्मल आप मेज़र कोई कटोरी से भी कर सकते हो। अब पानी में उबाल आने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देना है। तो पानी में उबाल आ गया है। तो अब इसमें डाल देंगे नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग और साथ में ही डालेंगे आधा कप सूजी। आधा कप सूजी में एक कप पानी डालना है। तो आप मेज़र कटोरी से भी कर सकते हो, एक कटोरी पानी, आधा कटोरी सूजी। बस अब पानी के साथ सूजी को मिक्स करेंगे। थोड़ा देर होते ही क्या होगा, सूजी पानी पूरा सोख कर लेगा और जो दानेदार लगता है सूजी वो दानेदार नहीं लगेगा, पूरी अच्छी तरह से पक जाएगा। मुश्किल से मुश्किल पाँच मिनट लगता है इसे पकाने में। सूजी को पकाते हुए पाँच मिनट हो गया है, पूरे अच्छे से डो के फॉर्म में आ गया है। देख सकते हैं एकदम लोई बन गया है और बिल्कुल भी दानेदार नहीं लग रहा है। तो अब इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ती। आप चाहें तो इसमें चिली फ्लेक्स भी डाल सकते हैं, देखने में सुंदर लगता है इसीलिए। अब डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो अब ये अच्छी तरह से एकदम मिक्स हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसे एक प्लेट में निकाल के ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। तो अब सूजी को हमने एक प्लेट में निकाल लिया, पूरी अच्छी तरह से ठंडा हो गया। ठंडा होने के बाद क्या होता है, थोड़ा सा ड्राई हो जाता है, गुठलियाँ बनने लगती है। तो अब इसमें डालना है दो चम्मच मैदा डालेंगे। मैदा से बाइंडिंग आएगा और अच्छा बनेगा। जैसे सिर्फ आप सूजी से बनाओगे ना तो हल्का सा दानेदार रहता है ना सूजी में, वो बनने के बाद दिखेगा। अब मैदा डाल देंगे तो एक सार बनेगा। तो अब मैदा डालने के बाद ये पूरी अच्छी तरह से डो के फॉर्म में आ गया, एकदम चिकना भी हो गया है। तो अब इसे क्या करेंगे, दो लोई बनाएंगे इससे, बड़े साइज़ का ही लोई बनाना है। तो अब इस लोई को बेल लेंगे। नॉर्मल बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, मीडियम मोटा ही रखना है। तो हमने गोल रोटी को बेल लिया, अब इसे कट करेंगे। तो कट करने के लिए क्या करेंगे, पिज़्ज़ा कटर में थोड़ा सा मैदा लगा लेंगे। मैदा लगाने के बाद इस तरह से पहले साइड में कट करेंगे। स्क्वायर पीस हमें चाहिए या फिर थोड़ा सा रेक्टेंगल भी हो जाएगा तो चलेगा। अब इस तरह से कट करने के बाद जो एक्स्ट्रा पार्ट बचेगा ना, उसे फिर क्या करेंगे, लोई बना के फिर से बेल लेंगे। बिल्कुल इजी है, आसानी से बन जाता है। अब इसको फिर से दो पार्ट में कट कर लेंगे। बस इसी तरह से बनाना है। आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा पतला नहीं है और मोटा भी बहुत नहीं है, मीडियम हमने रखा है। तो एक बार में हमने इतने पट्टी बना के रेडी कर लिया है। तो आप जो आलू को स्टफिंग बना के रेडी कर रखा था, उस स्टफिंग को इस तरह से अच्छी तरह से फैलाएंगे। ये पट्टी जो बना के रखा है उस पट्टी के ऊपर आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप इसके ऊपर कितना मसाला डालना चाहते हो। यदि बहुत ज़्यादा डालना चाहते हो तो बहुत ज़्यादा भी डाल के बना सकते हो, लेकिन आज मैं सैंडविच की तरह बना रही हूँ तो बस इस तरह से ऊपर से कवर कर देंगे। बिना ब्रेड का ये सैंडविच बन के रेडी हो गया है। तो अब इसे सेकना है। तो सेकने से पहले एक और काम करेंगे, डिज़ाइन बनाएंगे। ग्रिलर में जैसे सेकते हैं कैसे रहता है डिज़ाइन, वैसे ही। तो चाकू लेंगे कोई सा भी और इस तरह से घुमा घुमा के मीन्स डिज़ाइन बना देना है। एकदम ईजी है, लेकिन थोड़ा सा मेहनत करेंगे ना तो देखने में काफ़ी सुंदर लगता है, इसीलिए इस तरह से डिज़ाइन बना रहे हैं। अब दूसरे साइड भी सेम इसी तरह से बना लेना है। तो देख के तो समझ में आ ही गया होगा किस तरह से डिज़ाइन बनाना है, है ना बच्चों का खेल। आप बच्चों को भी दे देंगे ना तो बच्चे भी आसानी से बना लेंगे। तो सारे को हमने बना के रेडी कर लिया है। तो चलते हैं फिर अब इसे सेकेंगे। सेकने के लिए आप तवे के ऊपर भी सेक सकते हैं या फिर शैलो फ्राई कर सकते हैं। तो आज मैं क्या करूँगी, पैन में थोड़ा सा तेल डाल के सेक लूँगी। बस जब तेल गर्म हो जाएगा तो इस तरह से डाल देंगे और डाल के गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और उसके बाद इसे सेकेंगे। तो अब एक साइड सीख चुका है तो अब इसे पलट लेते हैं। पलटने के बाद क्या करेंगे, दूसरे साइड भी इसी तरह से सेकेंगे। तो देखिए हल्का हल्का इसके ऊपर कलर आ गया है। तो देखिए दोनों साइड अच्छी तरह से कलर आ गया है, हल्का हल्का गोल्डन कलर का हो गया है। तो अब क्या करेंगे, इसे निकाल लेंगे और निकाल के बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो बिना ब्रेड का सैंडविच बन के रेडी हो गया है। सूजी का बना हुआ ये नाश्ता है, खाने में टेस्टी लगता है, किसी भी टाइम आप बना सकते हो। आप इसके साथ ग्रीन चटनी, केचप के साथ खा सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।